हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं हूं अर्चना और आप सबका मेरे चैनल पे स्वागत है। और आज मैं आप लोग के लाई हूं बहुत ही हेल्दी सा नाश्ते की रेसिपी, जिसे आप सुबह के नाश्ते में बना सकते हैं, रात में डिनर में भी बना सकते हैं, या फिर आप अपने बच्चों को लंच में भी दे सकते हैं। हम इसमें ढेर सारी सब्जियां डालेंगे, इसलिए बहुत ज़्यादा हेल्दी है ये। तो चलिए हम आज की रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। हेल्दी नाश्ता बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए एक बाउल। तो मैंने यहाँ पे ले लिया है एक बाउल और अब हम डालेंगे इसमें सूजी। तो मैंने यहाँ पे एक कप सूजी ली है। सूजी की मात्रा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और अब हम डालेंगे इसमें दही। तो मैंने यहाँ पे जितनी सूजी ली है उससे आधा दही डाल रही हूँ, यानी कि मैं यहाँ पे आधा कप दही डाल रही हूँ। अगर आपकी दही ज़्यादा खट्टी हो तो आप दही की मात्रा थोड़ा सा कम कर सकते हैं। और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हम इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डालेंगे क्योंकि दही से पूरी मिक्स नहीं होगी सूजी, इसलिए हम इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डालेंगे। पानी हम एक ही साथ बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते जाएँगे और इसे मिक्स करते जाएँगे। वैसे सूजी बहुत ज़्यादा पानी सोखती है, तो अगर थोड़ी बहुत पानी ज़्यादा हो भी गई तो कोई बात नहीं है, सूजी पानी को सोख लेगी। और ये देखिए मैंने इसकी कंसिस्टेंसी अभी कुछ इस तरह से रखी है। अगर बाद में हमें पानी की ज़रूरत हुई तो हम इसमें फिर से ऐड कर लेंगे, लेकिन अभी हम इसे इसी तरह से छोड़ देंगे कम से कम आधे घंटे के लिए, ताकि सूजी अच्छे से फूल जाए। तो चलिए अब हम इसे रेस्ट करने रख देते हैं और जब तक हमारी सूजी रेस्ट करेगी तब तक हम बाकी की तैयारियां कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे ली हैं कुछ सब्जियाँ जिसे हमें बारीक बारीक कट करना है, जिसमें मैं यहाँ पे ली हूँ सात से आठ लहसुन की कली, एक इंच करीब अदरक का टुकड़ा, थोड़ा सा मैं यहाँ पे ली हूँ पत्ता गोभी, गोभी हमें चाहिए दो से तीन हरी मिर्च, मिर्च आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। साथ ही मैं यहाँ पे ली हूँ फ्रेंच बीन, गाजर और मैं यहाँ पे ली हूँ एक प्याज। आप चाहें तो इसमें अपनी मनपसंद की और भी सब्जियाँ डाल सकते हैं। तो चलिए अब हम इन सब सब्जियों को पहले बारीक बारीक काट लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक चॉपर ले लिए है, आप चाहें तो इसे कद्दूकस भी कर सकते हैं, लेकिन मैं इस वाले चॉपर से काट रही हूँ इन्हें क्योंकि इसमें बहुत ही आसानी से सारी सब्जियाँ बारीक बारीक कट जाती हैं। कई बार बच्चे सब्जियों को निकाल देते हैं अगर आप किसी भी चीज़ में सब्ज़ी डालते हैं तो। तो अगर आप इस तरह से उन्हें खिलाएंगे तो उन्हें थोड़ा सा कुछ तो हेल्दी मिलेगा, इसलिए मैं इसमें काटती हूँ ताकि सारी चीज़ें बारीक कट जाएँ। इससे क्या होगा, बच्चे आसानी से खा लेते हैं। तो चलिए हम इसमें अच्छे से बारीक बारीक काट लेते हैं। और ये देखिए सारी सब्जियां बारीक हो गई हैं। आप चाहें तो आप इसे भी बारीक कर सकते हैं, लेकिन मैं इसे इतना ही छोड़ रही हूँ। और चलिए अब हम इसे निकाल लेते हैं। और अब मैं इसमें गोभी और पत्ता गोभी को फिर से काट ले रही हूँ, क्योंकि एक ही बार में अगर आप चॉपर को ज़्यादा भर देते हैं तो फिर सब्जियाँ अच्छे से नहीं कटती हैं, आपको दिक्कत होंगी, इसीलिए थोड़ा थोड़ा सा करके काटें। और बस इसी तरह से हमें गोभी और पत्ता गोभी को भी काट लेना है। और ये देखिए पत्ता गोभी भी अच्छे से कट गई है। तो चलिए अब हम इसे भी निकाल लेते हैं। और अब हम सारी सब्जियों को थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे, जिससे कि हमारे नाश्ते में बहुत अच्छा सा टेस्ट आएगा। तो चलिए अब हमें रखना है गैस पे एक पैन और पैन में हम डाल देंगे तेल। और तेल जैसे ही गर्म हो जाए उसके बाद हम इसमें डालेंगे राई, और राई जैसे ही चटक जाए उसके बाद हम इसमें डालेंगे करी पत्ते।
और करी पत्ते जैसे ही थोड़े से भून जाएँगे, इनका कलर चेंज हो जाएगा। उसके बाद हम इसमें सारी सब्ज़ियाँ डाल देंगे जो हम बारीक काट करके रखे हैं। और सब्ज़ियाँ डालने के बाद हम इसे थोड़ी देर के लिए, बस एक से दो मिनट के लिए हम इसे भून लेंगे। इससे क्या है, सब्जियों का पानी सूख जाएगा और हमारा नाश्ता बहुत ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होता है। आप इसे बिना फ्राई किए भी डाल सकते हैं, आप सारी सब्जियों को कच्चे भी डाल सकते हैं, लेकिन आप इसे अगर थोड़ा सा भून लेते हैं तो उससे हमारे नाश्ते में बहुत अच्छा सा टेस्ट आता है। हमें इसमें और कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है, हम इसमें नमक या फिर कोई मसाले वगैरह नहीं डालेंगे, सिर्फ हम इसे एक से दो मिनट के लिए भून लेंगे। और ये देखिए सब्जियों को भूनते हुए लगभग डेढ़ से दो मिनट हो गए हैं। तो चलिए अब हम कर देते हैं गैस को बंद, इससे ज़्यादा हमें सब्जियों को नहीं भूनना है। भुने हुए सब्जियों को हम थोड़ा सा ठंडा होने देंगे और तब तक हम अपनी सूजी को चेक कर लेते हैं। और ये देखिए सूजी अच्छे से फूल गई है, इसका पानी पूरा सूख गया है। तो अब हम इसमें फिर से थोड़ा थोड़ा सा पानी डालेंगे और फिर से हम इसका घोल तैयार कर लेंगे, जैसे हम पहले इसे रखे थे उसी तरह की कंसिस्टेंसी हमें चाहिए सूजी की। तो आपको फिर से इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी ऐड कर लेना है। ये देखिए हमने कितना ज़्यादा इसे पतला रखा था, उसके बाद भी सूजी में पूरी पानी सूख गई है। और जैसे ही सब्जियां ठंडी हो जाएंगी उसके बाद हम इसमें ऐड कर लेंगे। तो मैं यहाँ पे डाल रही हूँ बारीक कटी हुई धनिया की पत्ती और इसके बाद हम इसमें सारी सब्जियाँ डाल देंगे। और सारी सब्जियाँ डालने के बाद अब हम डाल देंगे इसमें नमक, क्योंकि नमक हम इसमें पहले ऐड नहीं करे थे, ना ही सब्ज़ी में और ना ही सूजी में। तो नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालें। और नमक डालने के बाद हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच के करीब बेकिंग पाउडर। हम इसमें सोडा नहीं डालेंगे। अगर आपके पास बेकिंग पाउडर ना हो तो आप यहाँ पे इनो का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे क्या है, हमारा जो नाश्ता है बहुत ज़्यादा फ्लफ़ी बनता है, बहुत सॉफ्ट बनते हैं, इसलिए इसमें थोड़ा सा बेकिंग पाउडर या फिर आप इसमें इनो डाल सकते हैं। अगर आपके पास दोनों ही चीज़ ना हो तो थोड़ा सा बेकिंग सोडा डाल दें। और अब हम इसे फिर से अच्छे से कर लेंगे मिक्स। और चलिए अब हम इसे बनाना शुरू करते हैं। तो मैं यहाँ पे फिर से गैस पे रख दी हूँ एक पैन और पैन में हम थोड़ा सा डालेंगे तेल। तेल डालने के बाद हम फिर से थोड़ा सा इसमें डाल देंगे राई, थोड़े से करी पत्ते और अब हम इन सब चीज़ों को चटकने देंगे। आप अगर इसे बिना ऑयल का बनाना चाहते हैं तो आप पैन में ना बना के इसे इडली वाले सांचे में बना सकते हैं। उससे आपका नाश्ता जो है बहुत ज़्यादा हेल्दी बनेगा क्योंकि वो बिना ऑयल का रहेगा। हम इसमें थोड़ा सा ऑयल यूज़ कर रहे हैं और इस तरह से हमें कलछी की सहायता से इसमें अपने बैटर को डाल देना है। और ये देखिए मैंने इसका साइज़ थोड़ा सा बड़ा रखा है, तो आप इसकी साइज़ अपने हिसाब से छोटे या बड़े कर सकते हैं। और इसे डालने के बाद हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे और इसे कवर कर देंगे, जिससे हमारा नाश्ता अच्छे से पक जाए। क्योंकि सूजी को पकने में थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगता है, इसीलिए हम इसे ढक के पकाएंगे। और जैसे ही एक साइड से सिक जाएगा उसके बाद हम इसमें ऊपर से थोड़ा सा तेल डालेंगे, ताकि जब हम इसे पलटें तो पैन से चिपके ना। और इसे बहुत ही सावधानी से पलटें, इसे पलटने में बिल्कुल भी जल्दबाजी नहीं करना है हमें। जब तक हमारा नाश्ता एक साइड से अच्छे से नहीं सीकेगा तब तक हम इसे नहीं पलटेंगे, नहीं तो हमारा नाश्ता जो है वो टूट सकता है। और हमें इसे बस पलट पलट के अच्छे से सेक लेना है जब तक कि ये दोनों ही साइड से अच्छे से ना सिक जाए।
आप गैस का फ्लेम बिल्कुल भी हाई ना करें, इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे ही सेकें, क्योंकि इसे सेकने में थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगता है। आपको थोड़ा सा पेशेंस रखने की ज़रूरत है इसमें। आप चाहें तो इसे तवे पे भी बना सकते हैं, अगर आप पैन में नहीं बना रहे हों तो आप इसे कढ़ाई में बना सकते हैं, जो हम नॉर्मल रोज़ वाली सब्ज़ी के लिए यूज़ करते हैं उस वाली कढ़ाई में बना सकते हैं, या फिर आप इसे तवे पे भी बना सकते हैं। और ये देखिए हमारा नाश्ता जो है दोनों ही साइड से अच्छे से सिक गया है। हमारा नाश्ता अच्छे से पका है या नहीं, इसे चेक करने के लिए आप एक टूथपिक या फिर चाकू ले लें और इस तरह से इसके अंदर डाल के देख सकते हैं। तो चाकू बिल्कुल क्लीन आया था, यानी कि हमारा जो नाश्ता है वो अच्छे से सिक गया है। तो चलिए अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। आप इसे चटनी या सॉस के साथ इंजॉय कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं इसे बीच से कट कर ले रही हूँ, बिल्कुल पिज़्ज़ा वाले स्टाइल में, लेकिन मेरे पास पिज़्ज़ा कटर नहीं है तो मैं इस तरह से कलछी से ही इसे काट ले रही हूँ। और अगर आप लोगों को बहुत ही हेल्दी एंड टेस्टी से नाश्ते की रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिएगा। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आप लोगों को नाश्ते की रेसिपी कैसी लगी। फिर मिलते हैं एक अच्छे से वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर और एक बार इस नाश्ते को ज़रूर ट्राई।